आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो इस क्वेश्चन में मुझे क्या गिवन है? That the moment of inertia of a square lamina about the perpendicular axis through its center of mass is 20 kg meter square. Okay, then its moment of inertia about an axis touching its side and in the plane of the lamina will be. तो देखो क्वेश्चन मुझे क्या बोल रहा है कि लेट्स सपोज मेरे पास एक स्क्वायर lamina है कुछ इस तरीके से, ठीक है? तो एक एक्सिस है जो कि इसके परपेंडिकुलर है और सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, यानी कि कुछ इस तरीके से एक एक्सिस रही होगी इसके सेंटर पे, ठीक है, जो inside the plane of paper जा रही है और उसके अबाउट मुझे moment of inertia given है ट्वेंटी के जी मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो मुझसे पूछा है कि एक एक्सिस मुझे बताई हुई है जो कि इस स्क्वायर lamina के प्लेन में ही है और इसकी एक साइड से पास हो रही है, यानी कि वो एक्सिस कुछ इस तरीके से रही होगी इस साइड के अबाउट, ठीक है, कुछ इस तरीके से एक्सिस रही होगी, इसके अबाउट मुझे moment of inertia बताना है, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे, मैं जानता हूँ कि मान लेता हूँ कि इस साइड में एक्स एक्सिस है, ठीक है, इधर वाई एक्सिस है और ये जो inside the plane of paper ये है जेड एक्सिस, ठीक है। तो ये squaer lamina है, तो मैं बोल सकता हूँ perpendicluar axis के थ्रू कि I X plus I Y is equals to I Z होगा, ठीक है। तो ये जो ट्वेंटी के जी मीटर स्क्वायर मुझे moment of inertia दे रखा है, ये आई अबाउट जेड मुझे गिवन है, ठीक है, क्योंकि ये जो एक्सिस मैंने मानी है कि राइट साइड में एक्स, ऊपर वाई और अंदर की तरफ जेड एक्सिस है, तो मुझे जेड गिवन है, ठीक है। तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि I X plus I Y equal to I Z होगा और ये यूनिफॉर्म बॉडी है, सेंटर ऑफ मास के अबाउट हम निकाल रहे हैं, तो लेट्स सपोज ये आई एक्स है और ये है आई वाई, तो आई एक्स और आई वाई बराबर होंगे, तो यहाँ से बोल सकता हूँ कि two I Y is equals to I Z, तो यहाँ से मेरे पास आई वाई की वैल्यू आ गई कितनी, I Z by two, that is ten K G metre square. तो अब मेरे पास moment of inertia आ चुका है इस एक्सिस के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट मेरे पास moment of inertia आ चुका है जो कि सेंटर ऑफ मास से पास कर रही है और lamina के ही फ्रेम में, सॉरी lamina के ही प्लेन में, ओके। तो मुझे निकालना है इस एक्सिस के अबाउट, इसको मैं बोल देता हूँ ए बी। तो मुझे इस एक्सिस के अबाउट पता है और मुझे इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, तो मैं क्या यूज़ करूँगा, पैरेलल एक्सिस थ्योरम, ठीक है। तो आई ए बी मैं लिख सकता हूँ, आई ए बी हो जाएगा मेरे पास, इस एक्सिस को मैं नाम देता हूँ पी क्यू, ठीक है। तो ये हो जाएगा I P Q plus mass of the lamina into ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, लेट्स सपोज ये जो साइड है इसकी ये एल है, ये साइड इसकी एल है, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा एल बाई टू, यानी M into L by two का स्क्वायर, ठीक है। तो ये निकल जाऊंगा। अब मुझे ना तो मास गिवन है और ना ही लेंथ गिवन है, तो मैं कैसे करूँगा, मुझे गिवन है कि सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस जो कि lamina के परपेंडिकुलर है, उसके अबाउट ट्वेंटी के जी मीटर स्क्वायर है। तो वहाँ से moment of inertia कितना लिख सकता हूँ मैं, M L square by six, क्योंकि जो एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है और lamina के प्लेन के परपेंडिकुलर है उसके about M L square by six होता है और ये मुझे ट्वेंटी गिवन है, ठीक है। तो यहाँ से एम एल स्क्वायर की वैल्यू आ गई मेरे पास कितनी, six into twenty that is one twenty, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा मेरे पास I A B is equals to I P Q. I P Q कितना हो जाएगा, आई वाई जितना वो है ten plus M into L square by four, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, आई ए बी मेरे पास आ जाएगा ten plus M L square कितना आया था वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फोर, तो ये कितना हो गया, आई ए बी की वैल्यू मेरे पास आ गई फोर्टी और के जी मीटर स्क्वायर। ये आ गई मेरे पास moment of inertia about the axis A B, ठीक है, और यही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ऑप्शंस में देखें तो फोर्टी के जी मीटर स्क्वायर, ऑप्शन नंबर थ्री मुझे मेरे आंसर से मैच होता हुआ दिख रहा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number three. I hope आप लोगों को क्लियरली समझ आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।